Hello students, welcome to PARAGON CLASSES. Class twelfth के आज के लेक्चर में हम सेकेंड यूनिट जो करंट इलेक्ट्रिसिटी है उसका सेकेंड और लास्ट चैप्टर शुरू कर रहे हैं। करंट इलेक्ट्रिसिटी जो यूनिट है उसमें दो ही चैप्टर्स हैं, जिसमें से एक चैप्टर आप कर चुके हैं जिसका नाम है electric current resistance and EMF, और सेकेंड और लास्ट चैप्टर आज हम शुरू करने जा रहे हैं जिस चैप्टर का नाम है इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट्स। तो ये आपके सामने हमारा नया चैप्टर आ चुका है। ये चैप्टर काफ़ी छोटा है और इसमें टोटल चार ही आर्टिकल्स हैं, जिनमें से एक आर्टिकल, एक टॉपिक आपको आज कराया जाएगा। तो जैसा कि सारे बच्चे देख पा रहे हैं, इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट्स इस चैप्टर का नाम है। मेजरमेंट वर्ड का मीनिंग बच्चे पहले से जानते हैं। मेजरमेंट का मतलब होता है आसान भाषा में नाप तोल करना। किसी भी क्वांटिटी को नापना या तोलना मेजरमेंट कहलाता है। आप किसी चीज़ की लेंथ नाप रहे हो, आप किसी चीज़ का वॉल्यूम नाप रहे हो, किसी चीज़ का मास, फोर्स, कुछ भी मेजर कर रहे हो तो मेजरमेंट उस ब्रांच को बोलते हैं, when you are measuring something. और इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट्स चैप्टर का नाम ये है कि हम इस चैप्टर में इलेक्ट्रिसिटी से जुड़ी हुई क्वांटिटीज को मेजर करेंगे। In this chapter we will measure the quantities which are studied in electricity. Chapter, uh, unit का नाम करंट इलेक्ट्रिसिटी है, तो इलेक्ट्रिसिटी एक ब्रांच है फिजिक्स का ही। उस इलेक्ट्रिसिटी ब्रांच में कुछ क्वांटिटीज आपको पढ़ाई गई हैं जिनको आप इस चैप्टर में मेजर करना सीखेंगे बाय डिफरेंट मेथड्स। मैं आपको पहले ही बता दूं कि किन क्वांटिटीज को मेजर करना यहां पर सिखाया जाएगा। जो पहली क्वांटिटी है जो आज आप मेजर करना सीखेंगे उसका नाम है आई, यानी इलेक्ट्रिक करंट। आज आपको इलेक्ट्रिक करंट कैसे मेजर करते हैं वो सिखाया जाएगा। अब तक आपने इलेक्ट्रिक करंट को फाइंड आउट करना सीखा था ओम्स लॉ की हेल्प से, current is equal to total EMF upon total resistance. But आपको यहाँ एक डिफरेंट मेथड से करंट को मेजर करना सिखाया जाएगा किसी सर्किट में। उसके बाद आप नेक्स्ट सीखेंगे किसी अननोन रेजिस्टेंस का वैल्यू मेजर करना।
और फिर आप सीखेंगे किसी सेल के इंटरनल रेजिस्टेंस को मेजर करना, और उसके बाद आप सीखेंगे फाइनली किसी सेल का ईएमएफ मेजर करना। यानी इस पूरे चैप्टर में आपको ये चार ऐसी क्वांटिटीज मेजर करना सिखाया जाएगा जो इलेक्ट्रिसिटी में आपने पढ़ी हैं पिछले चैप्टर में। करंट क्या होता है वो आपने पढ़ लिया है पिछले चैप्टर में। रेजिस्टेंस क्या होता है काफी डिटेल में करंट और रेजिस्टेंस आपने पढ़ लिया है। इंटरनल रेजिस्टेंस ऑफ सेल भी पढ़ लिया है और सेल का ईएमएफ, ये भी सब डिटेल में आपने पढ़ लिया है, ये चीजें क्या होती हैं। ये पढ़ने के बाद इस चैप्टर में आप इनको मेजर करना सीखने वाले हो। तो वन बाय वन आपको इनको मेजर करना सिखाया जाता है। आज की क्लास में, आज के लेक्चर में आपको करंट मेजर करना सिखाया जाएगा और उस करंट के मेजरमेंट को सीखने के लिए आपको एक लॉ पढ़ना पड़ेगा जो इस चैप्टर का फर्स्ट टॉपिक भी है, जिसका नाम है किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ। वैसे तो टॉपिक का नाम है किरचॉफ्स लॉ, लेकिन किरचॉफ्स के दो लॉ हैं, तो इसलिए फर्स्ट लॉ और second law turn by turn आपको सिखाया जाएगा। जैसे जब आप न्यूटन्स लॉ ऑफ मोशन पढ़ते हैं तो आप न्यूटन के तीन लॉ पढ़ते हैं। Newton first law of motion जिसको लॉ ऑफ इनर्शिया बोलते हैं, Newton second law of motion और Newton third law of motion. ऐसी किरचॉफ्स का लॉ है, किरचॉफ साइंटिस्ट का नाम है, उन्होंने एक लॉ दिया था जिससे किसी सर्किट में करंट को मेजर करते हैं और उस लॉ के दो पार्ट्स हैं। फर्स्ट पार्ट को हम बोलते हैं किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ और सेकंड वाले को बोलेंगे ऑब्वियसली किरचॉफ्स सेकंड लॉ। इस किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ का एक और नाम भी है, इसे जंक्शन रूल के नाम से भी जाना जाता है। ये लॉ करंट को मेजर करने के काम आता है और नेक्स्ट पार्ट भी इसका वही काम करता है, बट दोनों लॉ कलेक्टिवली मिलकर किसी सर्किट में फ्लो करने वाले करंट की वैल्यू बता सकते हैं। अब बच्चे, हालाँकि मैं अगर ये डिस्कस न करूँ तो शायद न भी पूछे और बुक में भी नहीं लिखा है, लेकिन उन्हें ये जानना ज़रूरी है कि करंट मेजर करने के लिए तो हम पहले ही एक फॉर्मूला जानते हैं।
ये है वो फॉर्मूला जो आपने यूज भी किया है पिछले चैप्टर में। तो जब हम करंट फाइंड आउट करने के लिए किसी सर्किट में फ्लो करने वाला करंट पता लगाने के लिए ऑलरेडी एक फॉर्मूला जानते हैं, तो हम एक नया फॉर्मूला और क्यों सीख रहे हैं या नया लॉ किरचॉफ्स लॉ क्यों सीख रहे हैं? तो मैं बच्चों को एक कॉन्सेप्चुअल नॉलेज के लिए बता देता हूं। ये फॉर्मूला एप्लीकेबल होता है सिंपल सर्किट्स में, और जहां सिंपल सर्किट नहीं है, कॉम्प्लेक्स सर्किट है, वहां ये वाला फॉर्मूला एप्लीकेबल नहीं हो सकता, वहां ये फॉर्मूला फेल हो जाता है, काम नहीं करता। तो कॉम्प्लेक्स सर्किट्स में करंट को मेजर करने के लिए हम किरचॉफ्स लॉ की हेल्प लेते हैं। अब बच्चे ये जानना चाहेंगे ऑब्वियसली कि सिंपल सर्किट और कॉम्प्लेक्स सर्किट में क्या डिफरेंस है, या सिंपल सर्किट कैसा दिखता है और कॉम्प्लेक्स सर्किट में क्या-क्या होता है, दोनों में क्या फर्क है, और हम कैसे पहचानेंगे कि कौन सा सर्किट सिंपल है, कौन सा सर्किट कॉम्प्लेक्स है। नॉर्मली बुक्स में ये बात डिस्क्राइब या डिटेल में नहीं बताई गई है। इन वर्ड्स का भी बहुत ही कम बुक्स में इस्तेमाल किया गया है। बुक में सीधा किरचॉफ्स लॉ पढ़ा देते हैं और ये पुराना लॉ भी पढ़ा देते हैं, लेकिन स्टूडेंट्स को ये बहुत डिटेल क्या छोटी, अ, शॉर्ट फॉर्म में भी नहीं बताया जाता कि किस सर्किट में आपको ये वाला फॉर्मूला यूज करना है, total EMF upon total resistance, और किस सर्किट में किरचॉफ्स लॉ यूज करना है करंट को फाइंड आउट करने के लिए, क्योंकि दोनों ही फॉर्मूले करंट को फाइंड आउट करने के हैं, दोनों ही फॉर्मूले एक ही चीज का पता लगाते हैं, बट कौन सा फॉर्मूला कौन से जगह इस्तेमाल करना है वो बुक्स में कहीं पर भी डिस्क्राइब नहीं किया जाता। और इसी वजह से जब एग्जाम में कोई क्वेश्चन आता है तो बच्चे ये डिसाइड नहीं कर पाते कि हम इसे कौन से लॉ से सॉल्व करें, क्योंकि वहाँ ये इंडिकेशन नहीं होगा कि you have to solve this question using Kirchhoff's law या you have to solve this question using Ohm's law या जो भी है। वहाँ आपकी पर्सनल नॉलेज जो है वो ये बात बता पाएगी कि यहाँ हमें कौन सा लॉ यूज करना है। तो इसलिए ये लॉ पढ़ने से पहले आप जान लें कि जहां पर ये ओम्स लॉ काम नहीं करता वहां पर ये किरचॉफ्स लॉ काम करता है, और ओम्स लॉ काम करता है सिंपल सर्किट में और किरचॉफ्स लॉ काम करता है कॉम्प्लेक्स सर्किट में। मैं आपको अभी बना के बताऊंगा कि सिंपल सर्किट क्या होते हैं और कॉम्प्लेक्स सर्किट क्या होते हैं।
लेकिन वो सर्किट कैसे दिखते हैं और उनमें क्या फ़र्क होता है वो जानने से पहले आप फर्स्ट लॉ पहले सीख लो। लॉ सीखने के बाद फिर मैं आपको वो सर्किट दिखाऊंगा और सेकंड लॉ भी साथ में ही सीख पाएंगे और यूज भी, और इन दोनों के बीच का डिफरेंस भी। यानी ये सारी क्वेरीज सेकंड लॉ सीखते सीखते आपकी क्लियर हो जाएंगी। तो पहले मैं आपको फर्स्ट लॉ सिखा देता हूं किरचॉफ्स का, जिसे जंक्शन रूल कहते हैं, और फिर आपको सेकंड लॉ सिखाते समय ये सारी बातें जो मैंने डिस्कस की हैं इनको विद रीजन एक्सप्लेन कर देंगे, क्योंकि वहीं ये चीज आपकी प्रॉपरली एक्सप्लेन हो जाएगी कि किरचॉफ्स लॉ यूज कहाँ करना है और वो सर्किट कैसा दिखता है, उसकी क्या खास बात है। तो आए सीखते हैं जंक्शन रूल, जिसको किरचॉफ्स का फर्स्ट रूल भी या फर्स्ट लॉ भी कहते हैं। अब सबसे पहले ये लॉ सीखने के लिए आपको जंक्शन वर्ड का मीनिंग मालूम होना चाहिए, और इस जंक्शन वर्ड का मीनिंग सर्किट में क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन ये जंक्शन वर्ड का मीनिंग, मीनिंग आपके डेली लाइफ में भी एक जगह आपने कभी पढ़ा या सुना होगा, वो आपको मुझे बताना होगा, ये आपका टास्क है। मैं एक एग्जाम्पल देता हूं। हम जिस सिटी में रह रहे हैं, जहां से मैं ये लेक्चर रिकॉर्ड कर रहा हूं, वो है रुड़की, जो डिस्ट्रिक्ट हरिद्वार में आता है। और जब आप रुड़की के रेलवे स्टेशन पर पहुंचते हो तो वहां पर एक बोर्ड लगा होता है रेलवे स्टेशन के नाम का, जहां सिर्फ रुड़की लिखा होता है। लेकिन जब आप रुड़की से ट्रेन में बैठकर सहारनपुर स्टेशन पर पहुंचते हो तो सहारनपुर के रेलवे स्टेशन पर सहारनपुर के साथ-साथ रेलवे स्टेशन पर सहारनपुर जंक्शन लिखा होता है। सर्किट में जंक्शन क्या होता है वो मैं आपको बताऊंगा, लेकिन रेलवे स्टेशन में जंक्शन का क्या मतलब है वो आपको फाइंड आउट करना है।
उसके लिए आप अपना कहीं इंटरनेट से सर्च करो, आप अपने पेरेंट्स से भी पूछ सकते हो। अगर आपने खुद ट्रेन में काफ़ी सफ़र किया है तो काफ़ी बच्चों को ये बात पता भी होगी कि जिस रेलवे स्टेशन के नाम के साथ जंक्शन नहीं लिखा होता, जैसे मैंने एग्जाम्पल दिया रुड़की के साथ, आप रुड़की रेलवे स्टेशन पे जाके देख लो, वहाँ जंक्शन नहीं लिखा होगा, रुड़की लिखा होगा खाली। लेकिन रुड़की से ट्रेन में बैठ के अगर आप सहारनपुर जाओगे, हाफ एन आवर या फोर्टी फाइव मिनट्स में आप सहारनपुर पहुँच जाओगे। आप रुड़की से दिल्ली जाओ ट्रेन में तो सहारनपुर आएगा ही। सहारनपुर जैसे ही आप स्टेशन पर पहुंचोगे वहाँ लिखा दिखाई देगा आपको सहारनपुर जंक्शन, हिंदी में भी लिखा होगा और शॉर्ट फॉर्म में ज लिखा होता है हिंदी में, और ऐसे एक गोला सा बना देते हैं, इसका मीनिंग होता है जंक्शन। तो आपको ये पता लगाना है और मुझे बताना है कि सहारनपुर का रेलवे स्टेशन के नाम के आगे जंक्शन क्यों लिखा है और रुड़की के रेलवे स्टेशन के नाम के आगे जंक्शन क्यों नहीं लिखा है। ये आपका टास्क है। हाँ, इलेक्ट्रिकल सर्किट में जंक्शन क्या होता है वो मैं आपको बता देता हूँ, क्योंकि हम तो आपको फिजिक्स पढ़ा रहे हैं, बाकी बच्चे अपने पेरेंट्स से भी पूछ सकते हैं। तो जैसे भी आपके रिसोर्सेज आप यूज कर पाओ, ये आपका टास्क है। I hope सारे बच्चे अब टास्क समझ गए होंगे। अब हम आते हैं अपने फिजिक्स वाले पोर्शन पर। फिजिक्स में जंक्शन किसी सर्किट के उस पॉइंट को कहते हैं जहाँ पर एक से ज्यादा वायर्स आकर मिल रहे होते हैं, और जब ऐसा हो रहा होता है तो उस पॉइंट तक कुछ वायर्स से करंट उस पॉइंट तक ट्रैवल कर रहा होता है। जैसे आप देखो कि ये I one current O point तक आ रहा है, लेकिन ये जो आई टू करंट है ये ओ पॉइंट से अवे जा रहा है। I three current भी ओ पॉइंट से अवे जा रहा है, लेकिन आई फोर करंट जंक्शन यानी ओ पॉइंट तक आ रहा है। आई फाइव करंट भी अवे जा रहा है। तो जंक्शन सर्किट का एक ऐसा पॉइंट होता है, सर्किट का जंक्शन एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ अलग-अलग डिफरेंट वायर्स ज्वाइन हो रहे होते हैं और उन डिफरेंट वायर्स में करंट फ्लो करके या तो जंक्शन की तरफ मूव कर रहा होता है, टुवर्ड्स the junction बोलते हैं इसको, और या जंक्शन से अवे मूव कर रहा होता है, away from the junction move कर रहा होता है। अगर आपका ये ऐसे कोई सर्किट बना है तो आप देखो ये सेल है जिसका ईएमएफ ई है, इससे करंट निकला, यहाँ पहुँचा, यहाँ से यहाँ पहुँचा, यहाँ से यहाँ और यहाँ, इसमें कोई जंक्शन नहीं है। लेकिन अगर मैं एक सर्किट ऐसे बना दूँ तो आप देखो ये आई जो करंट यहाँ से जाएगा, यहाँ पहुँच के जब यहाँ गया तो यहाँ पर I one और यहाँ से आगे आई टू। तो ये पॉइंट जहाँ एक तरफ से करंट आता है और अलग-अलग दो तरफ चला जाता है, यानी ये पॉइंट जहाँ पर एक से ज्यादा तरफ से करंट आ रहा है या जा रहा है। यहाँ तीन वायर्स मिल रहे हैं, एक तो ये जहाँ I one current वाला वायर है, आई टू करंट वाला वायर है और I current वाला वायर है। तीन अलग-अलग वायर्स मिल रहे हैं जिनमें से आई वाला करंट जंक्शन की तरफ आता है और I one current away from the junction और आई टू वाला करंट भी अवे फ्रॉम द जंक्शन। और यहाँ इस पॉइंट को भी देख लो आप, इस पॉइंट में आई टू करंट भी जंक्शन की तरफ आ रहा है, I one current भी जंक्शन की तरफ आ रहा है, लेकिन I current junction से अवे जा रहा है। ये I one current आगे जाकर यहीं पर आकर मिलेगा, या आई टू करंट यहीं पर आकर मिलेगा और फिर दोनों मिलकर वापस आई बनकर बैटरी में जाएँगे। तो सर्किट में जंक्शन एक ऐसा पॉइंट होता है जहाँ पर करंट्स या तो मिल रहे हों या बिछड़ रहे हों। करंट्स के मिलने और बिछड़ने वाले पॉइंट को सर्किट में जंक्शन कहते हैं। ये आपकी सबसे आसान भाषा की पहचान है, क्योंकि जब तक आप जंक्शन पहचानोगे नहीं ना, you can not apply junction rule till you recognise where is the junction in the circuit. तो जब तक आप जंक्शन पहचान नहीं लेते तब तक आप जंक्शन रूल इस्तेमाल कैसे करोगे। तो इसलिए जंक्शन की पहचान क्या है कि यहाँ जहाँ पर करंट कुछ जगहों से आ भी रहा हो और जा भी रहा हो, I one current आ रहा है जंक्शन की तरफ तो आई टू जा भी रहा है, I three जा भी रहा है, आई फोर आ रहा है तो आई फाइव जा, जा भी रहा है। तो एक ही पॉइंट पर डिफरेंट जगहों से करंट आ भी रहा हो और डिफरेंट जगह करंट जा भी रहा हो, एक से ज्यादा ऑप्शन हो, तब उस पॉइंट को सर्किट में जंक्शन कहा जाता है। अब रूल क्या कहता है वो ध्यान से देखें। रूल कहता है it states that the algebraic sum of the currents meeting at a point in an electrical circuit is always zero. It is also called junction rule.
यहाँ से यहाँ तक का पहले आप समझ लें, फिर आगे की बात करते हैं। जंक्शन रूल क्या कहता है? It states that, junction rule कहता है the algebraic sum of the currents, यानी सारे करंट्स का algebraic sum meeting at a point, मिल रहे हैं जो किसी पॉइंट पर, उस पॉइंट को ही जंक्शन कहते हैं। In an electric circuit is always zero, यानी ये कहना चाहता है कि इस जंक्शन पर मिलने वाले सारे करंट्स का एल्जेब्रिक सम जीरो होगा हमेशा। और अगली लाइन है it is also called junction rule, इसे जंक्शन रूल कहते हैं क्योंकि जंक्शन के ऊपर ये एप्लीकेबल हो रहा है। और नेक्स्ट लाइन और भी इंपॉर्टेंट है, the current flowing in a conductor towards the junction, यानी कंडक्टर मतलब वायर, वायर में ही करंट फ्लो करेगा ऑब्वियसली, हवा में तो फ्लो नहीं करता current. The current flowing in conductor की जगह मैं वायर भी बोल सकता हूं, in wire towards the junction, junction की तरफ of conductor is taken as positive and the current flowing away from the junction is taken as negative. तो पहली बात याद रखनी है, सारे करंट्स का एल्जेब्रिक सम जीरो होता है जंक्शन पर। अब सम जब कर रहे हो आप तो उन करंट्स को प्लस यानी पॉजिटिव लें जो जंक्शन की तरफ बढ़ रहे हैं, और उन करंट्स को नेगेटिव लेना है जो जंक्शन से अवे जा रहे हैं। तो आप यहाँ देख लो, I one current junction की तरफ जा रहा है, आई टू करंट जंक्शन से अवे जा रहा है, I three भी जंक्शन से अवे जा रहा है, आई फोर करंट जंक्शन की तरफ है और आई फाइव करंट भी जंक्शन से अवे है। तो यहाँ क्या लिखा है देखो, I one को प्लस लिया है, प्लस करके आई टू को क्या लिया है माइनस, प्लस करके I three को भी क्या लिया है माइनस, आई फोर को प्लस लिया है, फिर आई फाइव को भी माइनस लिया है, क्योंकि I two current, I three current और आई फाइव करंट देख लो आप, आई टू, I three और आई फाइव, ये तीनों करंट जंक्शन से अवे जा रहे हैं और I one current और आई फोर करंट जंक्शन की तरफ जा रहे हैं। तो जंक्शन की तरफ जाने वाला करंट आपको प्लस में लेना है और जंक्शन के अवे जाने वाला, जंक्शन से अवे जाने वाला करंट आपको माइनस में लेना है और सबका सम करके इक्वल टू रखना है हमेशा जीरो। अब आपने नीचे ब्रैकेट्स ओपन कर दिए, ये प्लस माइनस तो माइनस हो जाएगा, ये भी प्लस माइनस माइनस हो जाएगा, ये प्लस ही रहेगा और ये माइनस हो जाएगा, यानी आपके पास ये फॉर्मूला बन गया।
बहुत आसान है ये रूल, दो लाइनें याद रखनी है बस। आप इस लैंग्वेज को याद रख पाओगे या लिख पाओगे दोबारा अगर आप ये आसान भाषा में याद रखोगे जो मैं बोल रहा हूँ। फिजिक्स को हमेशा इजी लैंग्वेज में समझ लें और उसी भाषा में आपको वो हमेशा याद रहे, तो इतना इंग्लिश बना के सारे बच्चे लिख सकते हैं। कितना भी कोशिश कर लो, अगर आपने उसका कॉन्सेप्ट सही समझा हुआ है तो कितनी भी गलत इंग्लिश लिख लो उसका मीनिंग वही निकलेगा। इसमें ग्रामर का कोई पंगा नहीं होता। तो इसलिए इसमें ऐसा नहीं है कि आपको वर्ड बाय वर्ड कुछ याद करके रखना पड़ता है। अगर आपको ये लिखने के लिए आ भी जाए या कोई पूछ भी ले कि किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ, जिसको जंक्शन रूल भी कहते हैं, वो क्या होता है, तो आपको आसान भाषा में याद रखना है कि ये रूल कहता है कि किसी जंक्शन पर सारे करंट्स का एल्जेब्रिक सम हमेशा जीरो होता है और जंक्शन की तरफ आने वाले करंट को पॉजिटिव लेते हैं और जंक्शन से अवे जाने वाले करंट को नेगेटिव लेते हैं। इतना सा नियम है। और जंक्शन कौन सा पॉइंट होता है? वो पॉइंट होता है जहाँ एक से ज्यादा वायर्स आकर मिल रहे हैं। कुछ वायर्स में करंट जंक्शन की तरफ आ रहा होगा, जैसे I one और आई फोर है, और कुछ वायर्स में जंक्शन से करंट अवे जा रहा होगा, लेकिन जंक्शन पर करंट का सम हमेशा जीरो होता है। This is called Kirchhoff's first law. Law पहले आपको सिखा रहे हैं, अप्लाई करने के लिए आपको न्यूमेरिकल्स प्रैक्टिस के लिए दिए जाएँगे, वहाँ बच्चे इन्हें अप्लाई करके देखेंगे। मैं बच्चों को नोट्स भी सेंड कर दूँगा, तो नोट्स में भी कुछ सॉल्व एग्जाम्पल्स हैं, उनको भी एक बार ट्राई जरूर करें। तो फर्स्ट लॉ बच्चों ने सीख लिया है, करंट्स का एल्जेब्रिक सम जीरो है, एक से ज़्यादा करंट्स होंगे तभी वो जंक्शन होगा, और जंक्शन की तरफ आने वाले करंट्स को प्लस और अवे जाने वालों को माइनस लेना है और सबका प्लस माइनस करके इक्वल टू जीरो रख देना है। ये आपका किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ समाप्त होता है। अब हम बच्चों को ले चलते हैं किरचॉफ्स सेकेंड लॉ की तरफ, जो आपको जंक्शन से रियलिटी में पहचान भी कराएगा, आपको सिंपल और कॉम्प्लेक्स सर्किट का फर्क भी समझाएगा, और लॉ तो आप पढ़ ही लोगे। तो चलते हैं किरचॉफ्स सेकेंड लॉ की तरफ। तो ये है आपके सामने किरचॉफ्स सेकेंड लॉ, जिसके आगे ब्रैकेट में लूप रूल भी लिखा है। जैसे किरचॉफ्स फर्स्ट लॉ को जंक्शन रूल कहा जाता था, किरचॉफ्स सेकेंड लॉ को लूप रूल कहा जाता है। अब ये लूप रूल क्यों कहते हैं वो आपको अभी पता चलेगा थोड़ी देर बाद। सबसे पहले आप इस सर्किट को जरा देखें।
आपको जैसे कि दिख रहा है इस सर्किट में एक सेल ये लगा हुआ है जिसका ईएमएफ E1 लिखा है और दूसरा सेल ये लगा हुआ है जिसका ईएमएफ E2 लिखा है और साथ में आप कुछ रेजिस्टेंसेस भी देख रहे होंगे। ये एक कॉम्प्लेक्स सर्किट का एग्जाम्पल है, सबसे आसान, सबसे basic example for a complex circuit. अब कॉम्प्लेक्स सर्किट की सबसे पहली पहचान ये है <clears throat> कि उस सर्किट में एक से ज्यादा सेल लगे होते हैं। अब बच्चे कहेंगे कि एक से ज्यादा सेल्स तो हमने पहले भी देखे हैं, जो ग्रुपिंग ऑफ सेल्स था उसमें एक क्या, एक लाइन में एन सेल्स लगे थे या एम सेल्स पैरेलल में थे और मिक्स ग्रुपिंग भी थी। तो वहाँ हमने करंट फाइंड आउट करने के लिए सीधा सीधा फॉर्मूला बता दिया था आपको। यानी वो जितने सारे सेल लगे थे आपने उनका सबका टोटल ईएमएफ निकाला था और जितने रेजिस्टेंसेस लगे थे आपने उनका टोटल रेजिस्टेंस निकाला था सीरीज या पैरेलल के फॉर्मूले से। कॉम्प्लेक्स सर्किट की पहचान ये है कि उसमें एक से ज्यादा जो सेल लगे होते हैं, जैसे यहाँ सिर्फ दो ही हैं, तीन चार पांच कितने भी हो सकते हैं, वो सारे सेल्स आपस में कंबाइन नहीं किए जा सकते, यानी उनका टोटल ईएमएफ नहीं निकाला जा सकता क्योंकि वो ना तो सीरीज में होते हैं ना पैरेलल में। अब ये दोनों सेल ना तो सीरीज में है ना पैरेलल में, क्योंकि बीच में रेजिस्टेंसेस आ गए हैं। आप अगर गौर करोगे और पिछला लेक्चर जो ग्रुपिंग ऑफ सेल्स है वो ध्यान से देखोगे तो जितने भी सेल आपस में सीरीज में कनेक्टेड थे उनके बीच में कोई एक्सटर्नल रेजिस्टेंस नहीं था। हाँ, सभी सेल्स के अपने अपने इंटरनल रेजिस्टेंस तो थे, तो यहां पर भी इन सेल्स के अपने अपने इंटरनल रेजिस्टेंस तो होंगे, लेकिन उनके साथ बाहर कोई एक्सटर्नल रेजिस्टेंस कनेक्टेड नहीं था और फिर सेल लगा हुआ है। सारे सेल आपस में कनेक्टेड थे या तो सीरीज और पैरेलल में without any external resistance between them. और जो ये रेजिस्टेंसेस भी हैं वो भी आपस में, एक्सटर्नल वालों की बात कर रहा हूं मैं, वो भी सारे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आपस में कनेक्टेड इस तरह होने चाहिए कि वो सीरीज पैरेलल से जॉइन कंबाइन होके उनका टोटल रेजिस्टेंस निकाला जा सके। यहां आप देख रहे हो ये जितने भी रेजिस्टेंसेस हैं इनमें ज्यादा से ज्यादा ये दो आर फोर और आर फाइव, इन दोनों को आप डायरेक्टली ऐड कर सकते हो, इनको सीरीज में ले सकते हो, बाकी ये स-, ये और ये सब टोटल नहीं किया जा सकता इनका। यानी ऐसा सर्किट सिंपल सर्किट कहलाता है जिसमें एक से ज्यादा ईएमएफ, या तो एक ही सेल लगाओ, एक ही सेल वाले को भी सिंपल सर्किट कहेंगे, सिंगल सेल लगाए और सिंगल ही एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है और उसका खुद का इंटरनल रेजिस्टेंस है, ये है, ये सिंपल सर्किट कहलाएगा। या फिर एक से ज्यादा सेल अगर लगे हों तो वो सारे सेल्स इस तरह होने चाहिए सीरीज या पैरेलल में, और सारे रेजिस्टेंस भी इस तरह होने चाहिए सीरीज या पैरेलल में कि उनका टोटल रेजिस्टेंस और टोटल ईएमएफ निकाला जा सके। अब आप देखो ये सारे सेल एक साथ कनेक्टेड है तो इनका टोटल निकाला जा सकता है, पैरेलल में होते तब भी निकाला जा सकता था। ये सारे रेजिस्टेंसेस आपस में एक्सटर्नल इस तरह कनेक्टेड है कि इनका टोटल निकाला जा सकता है by series and parallel formula. तो ऐसा सर्किट, अब ध्यान से समझ लें लॉ को समझने से पहले, ऐसा सर्किट सिंपल सर्किट कहलाता है जिसमें या तो एक सेल हो और उसका खुद का इंटरनल रेजिस्टेंस होता है और बाहर एक ही रेजिस्टेंस हो एक्सटर्नल, या फिर अगर एक से ज्यादा सेल्स हो तो सेल आपस में कनेक्टेड और सारे एक्सटर्नल रेजिस्टेंस आपस में कनेक्टेड, इनका भी टोटल निकाल लें हम तो टोटल रेजिस्टेंस, ईएमएफ्स का टोटल निकाल लें तो टोटल ईएमएफ, आपको किरचॉफ्स लॉ की जरूरत ही नहीं है। लेकिन ऐसे सर्किट्स, ये तो सिंपल एक एग्जांपल दिया है, बेसिक एग्जांपल कहना चाहिए, ऐसे सर्किट्स जिनमें सेल्स आपस में सीरीज पैरेलल में नहीं है इसलिए उनका टोटल ईएमएफ नहीं निकाला जा सकता, और रेजिस्टेंसेस भी सारे आपस में सीरीज पैरेलल में नहीं है, बीच में सेल लगे हुए हैं, बीच में रेजिस्टेंस लगे हुए हैं, ऐसे सर्किट को कॉम्प्लेक्स सर्किट कहा जाता है। तो आसान भाषा में कह सकते हैं कि कॉम्प्लेक्स सर्किट वो सर्किट होते हैं जिनमें सेल्स का टोटल ईएमएफ और टोटल रेजिस्टेंस नहीं निकाला जा सकता पूरे सर्किट का, इसलिए पिछला फॉर्मूला हमारा यहां काम नहीं करता। यानी किरचॉफ्स लॉ आपको उस कंडीशन में इस्तेमाल करना है जहां सर्किट का, सर्किट में लगे हुए सारे सेल्स का टोटल ईएमएफ नहीं निकाला जा सकता और सारे रेजिस्टेंसेस का टोटल रेजिस्टेंस नहीं निकाला जा सकता, क्योंकि उनको सबको आपस में सीरीज या पैरेलल में नहीं लिया जा सकता, वो इस तरह से कनेक्टेड होते हैं जैसा कि यहां है।
तो अब आपको कॉम्प्लेक्स सर्किट क्या होता है पता चल गया, वहाँ किरचॉफ्स लॉ लगाना है और उसका सेकेंड और आखिरी नियम आपको अब सिखाया जा रहा है, जिसे लूप रूल कहते हैं। अब इस लूप रूल को सीखने और अप्लाई करने से पहले मैं आपको इस सर्किट में करंट की मार्किंग के बारे में एक चीज और बता रहा हूं। ये सबसे ज्यादा जरूरी चीज है, जिस सर्किट में करंट की मार्किंग आपको करनी आएगी तभी आप ये रूल इस्तेमाल कर सकोगे। कई जगह पर करंट की मार्किंग या तो नहीं दी होती है या दी होती है तो वो आपके अकॉर्डिंग नहीं होती, सही नहीं होती, मतलब ऐसी जस्ट ऐसे मार्किंग करके छोड़ देते हैं, कुछ वैल्यू लिख के छोड़ देते हैं, लेकिन सही वैल्यू कैसे पता लगती है वो आपको मैं दिखाता हूँ। सर्किट आपके सामने है ही, ये एक सेल है जिसका E M F E one है, उसका internal resistance small R one है, ये सिंबल इंटरनल रेजिस्टेंस का है, ये external resistance R one R two दो कनेक्टेड है, फिर एक सेल है, इसीलिए ये दोनों की वजह से ये आपस में दोनों सेल ना सीरीज ना पैरेलल कैसे भी नहीं हो सकते। दूसरा सेल ई टू है जिसका ई एम एफ, उसकी internal resistance small R two है, ये resistance R three R five R four, इस तरह से पूरा नेटवर्क है। ये रूल इस्तेमाल करने के लिए सबसे पहले आपको इस सर्किट में फ्लो करने वाले करंट की मार्किंग करनी है। करंट की मार्किंग कैसे होती है मैं आपको दिखाता हूं। सबसे पहला काम क्या करें, जितने भी सेल लगे हैं हर सेल कोई ना कोई करंट जरूर सर्किट में सेंड कर रहा होगा। तो जैसे कि ये सेल है जिसका नाम E1 है, जिसका E M F E one है, वो मान लीजिए ये जो एरो दिख रहा है पॉजिटिव टर्मिनल से करंट निकलता है, वो करंट सेंड कर रहा है सर्किट में I one. आपको उसका वैल्यू नहीं पता, आपको गिवन होगा सिर्फ पता है किस किस का वैल्यू, E1 का वैल्यू कॉमा E2 का value comma R one R two R one R two R three R four R five, comma लगा दें सबके बीच में। दोनों सेल्स का ईएमएफ आपको गिवन होगा वोल्ट में, दोनों सेल्स के इंटरनल रेजिस्टेंस आपको गिवन होंगे आर वन are two ohms में, जितने भी external resistances R one R two R three R four R five, पांच एक्सटर्नल रेजिस्टेंस है, ये भी आपको गिवन होंगे। आपको फाइंड आउट क्या क्या करना होगा, आपको फाइंड आउट करना होगा I one का वैल्यू और आई टू का वैल्यू। ठीक है जी, तो कैसे फाइंड आउट करेंगे आप, उसके लिए मैं आपको पूरी प्रोसीजर समझा रहा हूं, बहुत तसल्ली से डिटेल में सीखें, ये जल्दीबाजी का काम नहीं है। ये सारी चीजें आपको गिवन है, मैं जी लिख देता हूं यहां, और ये सारी ये I one I to आपको फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले आपने सपोज किया कि E1 से निकलने वाला ये जो करंट है ये I one है, दूसरा सेल E2 है, उससे भी कुछ ना कुछ करंट निकलेगा, उसको आप मान लें कितना, I2। अगर E3 होता तो उससे I3 current निकलता। तो जितने सेल हैं सबसे अपना अपना करंट तो निकलेगा ही। अब आप यहाँ गौर से देखें, ये एग्जाम्पल देखेंगे तो आपको हर सर्किट में इसे यूज करना आ जाएगा। ये बेसिक पर बेस्ट एग्जाम्पल है किरचॉफ सेकेंड लॉ को समझने का। E1 से निकलने वाला I1 current ऐसे बढ़ता हुआ इस रेजिस्टेंस के थ्रू होता हुआ इस पॉइंट पर पहुँचता है जिसका नाम A है, और E2 से निकलने वाला करंट जो I2 है वो भी आगे बढ़ता हुआ इस A point पर पहुँचता है। यानी इस A point पर I1 और I2 दोनों करंट आकर मिल रहे हैं। तो आपको समझ जाना चाहिए ये पॉइंट जंक्शन है, लेकिन यहाँ जंक्शन रूल नहीं इस्तेमाल कर रहे हैं, वो हमने सीख लिया है। जंक्शन रूल सिखाने के लिए ये चीज़ नहीं कर रहे, मैं बस जंक्शन की पहचान बता रहा हूँ। अब I1 current यहाँ पर आता है, I2 current यहाँ पर आता है, दोनों यहाँ कंबाइन होते हैं। अब उनके पास ऑप्शन नहीं है कुछ, दोनों कंबाइन होकर आगे बढ़ जाएँगे। यानी A से आगे बढ़ने वाला जो करंट है वो बन जाएगा I1 plus I2। ये दोनों करंट्स कंबाइन हो गए। तो अब आप अगर इस A junction को देखें तो I1 current junction की तरफ बढ़ रहा है और I2 current junction की तरफ बढ़ रहा है, लेकिन I1 plus I2 current junction से अवे जा रहा है। मैंने फिर से बोला है जंक्शन रूल इस्तेमाल नहीं करना, बट जस्ट जंक्शन दिखाने के लिए कि जंक्शन कैसा होता है सर्किट में। अब ये I1 plus I2 current आगे बढ़ता है R4 resistance, resistance के थ्रू और D point पर पहुँचता है। अब इस D point पर पहुँचने के बाद इसके पास कोई और ऑप्शन नहीं है, इसे इसी रास्ते पर जाना है। यानी वो सारा का सारा करंट जिसका नाम I1 plus I2 है वो आगे बढ़ गया। इसलिए D point junction नहीं है, क्योंकि D point पर ना कहीं से एक से ज्यादा जगहों से करंट आया, ना एक से ज्यादा जगह करंट गया। जंक्शन हमेशा उस पॉइंट को कहा जाता है, ये देखो, जहाँ या तो एक से ज्यादा जगहों से करंट आ रहा हो या एक से ज्यादा जगह करंट जा रहा हो। अब डी पॉइंट पर तो एक ही करंट आया और वही आगे बढ़ गया, तो ये डी पॉइंट जंक्शन नहीं है। अब डी पॉइंट से आगे I one plus I two जो पीछे से आया था वही सारा का सारा आगे बढ़ा और यहाँ पहुँचने के बाद सी पॉइंट पर देखो, अब उसके पास दो ऑप्शंस हैं जाने के। तो मैंने बताया था जिस जगह पर या तो एक से ज्यादा जगहों से करंट आए या एक से ज्यादा जगहों पर करंट जाए उसे जंक्शन कहा जाता है। दो अलग-अलग डिफरेंट डायरेक्शंस में जा रहा है।
अब इस सी पॉइंट से इस तरफ यानी आर थ्री की तरफ कितना जाएगा और are to की तरफ कितना जाएगा, इसके लिए एक नियम याद रख लें। किसी भी बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जितना करंट निकलता है, आगे जाकर सर्किट में वो किसी और करंट से कंबाइन होए या ऐसा कुछ हो कि वो करंट आगे जाकर सर्किट में डिवाइड हो जाए, बंट जाए, कुछ भी हो, बैटरी में वापस नेगेटिव टर्मिनल में उतना ही करंट जाता ही है वापस। अगर इसके पॉजिटिव टर्मिनल से I one current निकला है तो इसके नेगेटिव करंट में वापस I one जाएगा ही। और ठीक उसी तरह इसके पॉजिटिव टर्मिनल से आई टू करंट अगर निकला है तो इसके नेगेटिव टर्मिनल में आई टू करंट वापस जाएगा ही। अब ये बात आप इस पॉइंट से देख सकते हैं कि ये I one plus I two current जब यहाँ पहुँचता है तो इस ब्रांच में वो आई टू और इस ब्रांच में वो I one जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वो दोनों करंट मिले हैं और यहाँ पर वो दोनों करंट सेपरेट हो जाते हैं और आई टू अपने घर चला जाता है अपनी बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल में जितना निकला था, और I one अपने घर चला जाता है अपने बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल में जितना निकला था। सर्किट में एक कहावत है, ऑब्वियसली मेरी बनाई हुई कहावत है ये, कि अगर किसी बैटरी से निकलने वाला करंट किसी दूसरे करंट से कहीं पर मिलता है, किसी एक बैटरी से निकलने वाला करंट किसी दूसरे करंट से कहीं पर मिलता है, तो कहीं पर आकर वो उस करंट से बिछड़ेगा जरूर। और अगर एक ही बैटरी से निकलने वाला करंट दो तीन चार अलग-अलग जगह पर बिछड़ गया तो कहीं पर वो वापस कंबाइन जरूर होगा, क्योंकि उसे अपनी बैटरी में उतना ही वापस जाना है। यानी सर्किट में अगर मिलने वाला पॉइंट है तो बिछड़ने वाला, मिलने वाला पॉइंट है ए, तो बिछड़ने वाला पॉइंट भी जरूर होगा। और अगर बिछड़ने वाला पॉइंट पहले आ गया है तो वापस मिलने वाला पॉइंट भी जरूर होगा। कभी ऐसा नहीं हो सकता कि जितना करंट बैटरी से निकला बटने बटने के बाद उससे थोड़ा कम बैटरी में वापस जाए। तो हम ऐसा बच्चों को समझाते हैं कि I one current यहाँ से निकलकर ए पॉइंट पर पहुँचा और आई टू करंट निकला वो भी ए पॉइंट पर पहुँचा, और आगे दोनों कहते हैं कि हम साथ-साथ हैं, और हम साथ-साथ हैं होते हुए डी पर पहुँचे और आगे भी हम साथ-साथ हैं। लेकिन सी पॉइंट पर पहुँचने के बाद वो दोनों एक दूसरे को कहते हैं कि हम आपके हैं कौन।
यानी I one अपने रास्ते चला जाता है, आई टू अपने रास्ते चला जाता है। तो ये नियम अगर बच्चे याद रखेंगे, ये बुक्स वगैरह में नहीं लिखा होता, ये पर्सनल ऑब्जर्वेशन है, ये नियम याद रखेंगे तो आपको करंट की मार्किंग करने में कभी दिक्कत नहीं होगी। और करंट की मार्किंग ही सबसे ज्यादा जरूरी है। जब तक आप ये करंट की मार्किंग नहीं क-, करेंगे, ये जो साइड में लिखी हुई चीज है ये आपके लिए बिल्कुल वेस्टेज है। किरचॉफ्स लॉ किताब में लिखते समय वहाँ करंट की मार्किंग को कभी समझाया नहीं जाता। बुक्स में, किसी भी बुक में करंट की मार्किंग को समझाया नहीं गया, वो मार्किंग डायरेक्टली दे दी गई होती है, और वो भी इस फॉर्म में नहीं, इस करंट को I one, इसको आई टू, इसको I three, इसको आई फोर, ऐसे कुछ भी नाम रख देते हैं, उससे किसी बच्चे को कुछ पता नहीं चलता। उनका किरचॉफ्स लॉ किताब से समझाने वालों का मेन स्ट्रेस इसे पढ़ाने पर होता है, बल्कि यही मेनली लिखा होता है, और उनको ये पता नहीं होता कि ये वेस्टेज है अगर करंट की मार्किंग के कॉन्सेप्ट नहीं समझे। तो आपको दो कॉन्सेप्ट याद रखने हैं। हर बैटरी से अपना अपना करंट निकलता है, वो आगे जाकर मिले या एक बैटरी से निकलने वाला करंट डिफरेंट ब्रांचेस में बटे। मिलने वाले पॉइंट को भी जंक्शन कहते हैं, बटने वाले पॉइंट को भी। लेकिन अगर पहले मिल गया है तो वो बाद में बटेगा, यानी डिस्ट्रीब्यूट, यानी अलग जरूर होगा, सेपरेट जरूर होगा। और अगर पहले सेपरेट हो गया तो बाद में मिलेगा जरूर, लेकिन बैटरी के पॉजिटिव टर्म, जिस बैटरी के पॉजिटिव टर्मिनल से जितना करंट निकलता है, मिल, बीच में मिलना बिछड़ना जो भी कुछ हो जाए, उस बैटरी के नेगेटिव टर्मिनल में उतना ही करंट वापस जरूर जाता है। ये अगर प्रिंसिपल कॉन्सेप्ट आप याद रखोगे तो आपको करंट की मार्किंग कभी गलत नहीं होगी। ठीक है जी। तो I hope बच्चों ने ये करंट की मार्किंग अच्छी तरह दिमाग में बिठा ली। अब हम अपने लूप रूल पर यानी किरचॉफ्स के सेकेंड लॉ पर आते हैं। लॉ क्या कहता है? अब इसकी भाषा बहुत आसान है, बस ट्रांसलेट करते जाएँ और समझते जाएँ। It states that, ये लॉ कहता है कि in any closed part of an electrical circuit, पहले इतने पोर्शन को समझ लो, इतने पोर्शन की वजह से ही इसका नाम लूप रूल पड़ा है। सिर्फ यहाँ तक के पोर्शन की वजह से ही इस लॉ का नाम, किरचॉफ सेकेंड लॉ का नाम लूप रूल पड़ा है। ये जो वर्ड आप देख रहे हो ना, in any closed part of an electrical circuit, तो अगर मैं बात करूँ इस सर्किट की, तो यहाँ ये बी पॉइंट आप देख रहे हो, ए पॉइंट आप देख रहे हो, सी पॉइंट आप देख रहे हो और बी पॉइंट आप देख रहे हो। बी ए सी बी, ये इस सर्किट का एक क्लोज्ड पार्ट है। बी ए सी बी दिख गया बच्चों को? बी ए सी बी ये इस सर्किट का एक क्लोज्ड पार्ट है। आप इसका दूसरा क्लोज्ड पार्ट भी बोल सकते हो। दूसरा क्लोज्ड पार्ट में लिख सकता हूँ ए डी सी ए। क्या लिख सकता हूँ? ए डी सी ए। ये लो लीजिए, लिख लेता हूँ ए डी सी ए। और तीसरा क्लोज्ड पार्ट भी लिख सकता हूँ B A D C B. यहां लिख देता हूँ B A D C B. तो किसी भी सर्किट में काफी सारे क्लोज्ड पार्ट हो सकते हैं। इसमें तीन क्लोज्ड पार्ट हैं, एक तो ऊपर वाला ट्रायंगल जैसा, एक नीचे वाला ट्रायंगल जैसा क्लोज्ड पार्ट और एक पूरे क्वाड्रिलेटरल जैसा क्लोज्ड पार्ट। हर क्लोज्ड पार्ट को क्लोज्ड लूप कहा जाता है, इसलिए इस लॉ का नाम लूप रूल बना है, क्योंकि ये लॉ इस क्लोज्ड पार्ट में ही अप्लाई होगा। जैसे जंक्शन रूल जंक्शन पर अप्लाई होता है, ऐसे ये वाला रूल इस क्लोज्ड पार्ट पर अप्लाई होगा। तो क्लोज्ड पार्ट को क्या कहेंगे हम आज के बाद? लूप कहेंगे। अब उस लूप में होता क्या है, इस लूप का नाम क्या रखा जाएगा? B C A B, O, B A C B, sorry. इस लूप का नाम है बी ए सी बी। नीचे वाले लूप का नाम क्या है? ए डी सी ए। देख रहे हैं, ए डी सी ए। तो लूप रूल क्यों कहते हैं? क्योंकि ये लॉ क्लोज लूप पर एप्लीकेबल होता है। पहले मैं एक लूप की बात कर लूं, एक लूप में ये लॉ आपको अप्लाई करके दिखा दूं, फिर दूसरे लूप में भी दिखा दूँगा। तो पहली बात क्या बोलता है ये लॉ? कहता है it states that in any closed part of an electric circuit, किसी भी सर्किट के क्लोज्ड पार्ट में, क्लोज्ड पार्ट को क्या कहते हैं? लूप कहते हैं। The algebraic sum of the EMFs, उस क्लोज्ड पार्ट में जितने भी सेल लगे हैं उन सेल के ईएमएफ्स का algebraic sum is equal to the algebraic sum of the products of the resistances and current flowing through them.
यहीं तक पढ़ना है हमें, आगे तो लाइन है it is also called loop rule, वो आपको बता ही दिया, और क्यों कहते हैं लूप रूल वो भी बता दिया। लेकिन अब ये जो यहाँ से मैं टिक मार्क लगा रहा हूँ, यहाँ से लेके इस टिक मार्क तक की लाइन का मीनिंग क्या है वो मैं आपको लिखकर दिखाता हूँ। पहले आधा part, algebraic sum of the EMFs. तो इस लूप में, जिस लूप का नाम मैंने लिख दिया बीसीएबी, बी सॉरी नाम पढ़ा क्या, B A C B, sorry B A C B लिख रहा है, बी ए सी बी। इस लूप का नाम जिसका मैंने लिखा, उस लूप में ये कहता है the algebraic sum of the EMFs. इस लूप में जितने भी सेल लगे हैं उनके ईएमएफ्स का एल्जेब्रिक सम करो पहले तो। तो आप देखो इस लूप में बी ए सी बी में दो सेल लगे हैं, एक का ईएमएफ है ई वन, दूसरे का ईएमएफ है ई टू। तो ईएमएफ ई वन और दूसरा ईएमएफ ई टू, इनका आपको एल्जेब्रिक सम करना है। तो मैं थोड़ा सा यहाँ पर जानबूझकर गैप दे के लिख रहा हूँ, जिससे बाद में एक चीज मैं जब कहूँगा तो वो यहाँ यूज की जा सके। E one plus E two, ये इस लूप में जो दो सेल थे उनके ईएमएफ का एल्जेब्रिक सम कर दिया मैंने। आगे बोलता है is equal to, ये लो जी equal to the algebraic sum, फिर से एल्जेब्रिक सम करना है ऑफ the products. किसका एल्जेब्रिक सम करना है? प्रोडक्ट। प्रोडक्ट मतलब होता है multiply of the resistances and current flowing through them. यहाँ से इस लाइन, इस जगह से यहाँ तक का मतलब ये कहता है कि इस लूप में बी ए सी बी में इक्वल टू के बाद जो रेजिस्टेंस लगे हुए हैं ना, जैसे रेजिस्टेंस लगा हुआ है एक आर वन, बी से ए तक आओ, एक रेजिस्टेंस आर वन है, दूसरा रेजिस्टेंस है आर थ्री और तीसरा रेजिस्टेंस है are to, और हर रेजिस्टेंस में कुछ ना कुछ करंट है। आर वन में कितना करंट है? I one, तो I one are one कर दो। अब बी से ए तक आए, उसके बाद आगे गए, रेजिस्टेंस है आर थ्री, उसमें कितना करंट है? आई टू, तो आई टू are three कर दो। ये आप क्या कर रहे हो? Product of the resistances and current. Product माने मल्टीप्लाई, रेजिस्टेंस और करंट का मल्टीप्लाई कर दो। जो रेजिस्टेंस में जितना करंट है उससे उसे मल्टीप्लाई कर दो। तो I one को आर वन से मल्टीप्लाई कर दिया, आगे बढ़े आई टू को आर थ्री से मल्टीप्लाई कर दिया, और सी से जब वापस बी तक क्लोज लूप में जाओगे तो are to को फिर से I one से मल्टीप्लाई कर दोगे। लेकिन साथ में एक और चीज ध्यान रखो, इस पूरे लूप में जिसका नाम है बी ए सी बी, इसमें ये R one, R three, R two ये एक्सटर्नल रेजिस्टेंसेस के साथ साथ इसी लूप में दो इंटरनल रेजिस्टेंस भी हैं जो सेल के अंदर हैं, उनमें भी तो करंट फ्लो करता है। सेल का अंदर भी एक रेजिस्टेंस होता है जिसमें वही करंट फ्लो करता है जो सेल से बाहर निकल रहा है। उनको इग्नोर नहीं करना, जितने भी रेजिस्टेंस है चाहे वो एक्सटर्नल हो या इंटरनल, सब रेजिस्टेंस को उसमें फ्लो करने वाले करंट से मल्टीप्लाई करना है। तो सेल के इस वाले इंटरनल रेजिस्टेंस आर वन में I one current है तो I one are one, और इस वाले इंटरनल रेजिस्टेंस में कितना करंट है आई टू, तो आई टू are to. तो आपने लेफ्ट हैंड साइड में क्या किया, algebraic sum of the EMFs. किसी भी क्लोज लूप में जितने ईएमएफ्स यानी जितने सेल लगे हैं उनके सारे सेल्स के ईएमएफ्स का algebraic sum is equal to, equal to के राइट हैंड साइड में क्या किया, algebraic sum of the products of the resistance and current. आपने उस लूप में जितने भी रेजिस्टेंस लगे हैं उन रेजिस्टेंस में फ्लो करने वाले करंट से उनका प्रोडक्ट करके, हर रेजिस्टेंस को करंट से मल्टीप्लाई करके उनका भी क्या करना है, एल्जेब्रिक सम। ये लूप रूल कहता है। तो पहले आप इस रूल को क्या वो लैंग्वेज में कह रहा है वो समझ लें, और ये आप हर एक लूप में अप्लाई कर सकते हो। अब जब मैं नीचे वाले लूप का नाम लिखूंगा ए डी सी ए, ये लो जी loop A D C A, A D C A, ये क्लोज लूप है। ऊपर वाले लूप को मैं वन बोल दूं तो नीचे वाले लूप को मैं टू बोल देता हूं। ये इतने नीचे वाले ट्रायंगल वाले हिस्से की बात कर रहे हैं, क्लोज लूप है। अब आप सबसे पहले देखो इस पूरे लूप में ए डी सी ए में कितने सेल हैं, सुनाई दे रहा है मुझे, बच्चों ने बोला एक सेल, क्या नाम है उसका, ई टू।
ऊपर वाले लूप में दो सेल थे ई वन और ई टू, लेकिन नीचे वाले लूप में एक ही सेल है और कोई सेल तो है नहीं, ई टू। तो अब उसका किसी के साथ एल्जेब्रिक सम नहीं करना, दो होते तब होता है एल्जेब्रिक सम, तो उस सेल को अकेला लिख दें इक्वल टू। इक्वल टू के बाद अब आपको इक्वल टू के दूसरी तरफ उसमें जितने भी रेजिस्टेंस हैं उनको करंट से मल्टीप्लाई करके उनका सबका एल्जेब्रिक सम लिखना है। तो सबसे पहले आप ए से डी तक चले तो रेजिस्टेंस है आर फोर और उसमें करंट कितना है I one plus I two, उसके साथ आर फोर की मल्टीप्लाई। अगला रेजिस्टेंस है आर फाइव, उसमें कितना करंट है I one plus I two, resistance है आर फाइव। हर करंट को रेजिस्टेंस से मल्टीप्लाई कर देना। अभी फिलहाल इसकी जरूरत नहीं है, इसको हटा देता हूं मैं। और उसके बाद अगला, जब ए से बी तक, डी तक पहुंचे थे तो ये रेजिस्टेंस था, डी से सी तक पहुंच गए आर फाइव हो गया। अब सी से यहां पहुंच रहे हैं वापस ए तक, तो आर थ्री, उसमें कितना करंट है आई टू। और ये तो एक्सटर्नल रेजिस्टेंस हो गए तीनों, उनमें फ्लो करने वाले करंट मल्टीप्लाई। अब एक इंटरनल रेजिस्टेंस भी है are to small, जिसमें आई टू करंट है। और इन सब का एल्जेब्रिक सम। तो यहां इस लॉ का एक पोर्शन खत्म होता है, कंप्लीट होता है। अभी भी एक पोर्शन बाकी है, जिस पोर्शन का नाम है साइन कन्वेंशन। साइन कन्वेंशन मैंने वर्ड पहले, पहले भले ही यूज नहीं किया, लेकिन इस वर्ड को अप्लाई मैंने किया है जंक्शन रूल में भी। जंक्शन रूल में बताया था कि जब आपसे एल्जेब्रिक सम करने को कहा गया था, ये देखो वापस दिखा रहा हूं, जंक्शन पर करंट्स का एल्जेब्रिक सम करने के लिए कहा गया था, एल्जेब्रिक सम, तब आपने एक रूल इस्तेमाल किया था कि जंक्शन की तरफ आने वाले करंट को प्लस और अवे जाने वाले को माइनस लेंगे, क्योंकि जब आप कुछ क्वांटिटीज का एल्जेब्रिक सम करते हो तो आपको प्लस माइनस साइन का ध्यान रखना होता है। यहां पर मैंने रूल इस्तेमाल किया कि आपको एक तरफ सारे सेल्स का ईएमएफ का एल्जेब्रिक सम करना है और दूसरी तरफ करंट और रेजिस्टेंस के प्रोडक्ट का एल्जेब्रिक सम करना है। हर क्लोज लूप में ईएमएफ का एल्जेब्रिक सम इक्वल होता है करंट और रेजिस्टेंस के प्रोडक्ट के एल्जेब्रिक सम के। तो मैंने अभी इस लॉ को सिंपल बनाने के लिए उसका एक पोर्शन करके दिखाया। अभी मैंने इसमें साइन कन्वेंशन बच्चों को नहीं पढ़ाया है जानबूझकर, क्योंकि अगर मैं पहले ही बीच में साइन कन्वेंशन घुसा देता हूं इस वाले रूल में तो बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है। ये मेरा पिछले 20 सालों का तजुर्बा है। इसलिए मैंने पहले इसको आसान बनाने के लिए सिर्फ एल्जेब्रिक सम करना है वैसा दिखा दिया। अभी मैंने ये नहीं बताया साइन कन्वेंशन के मुताबिक कि इनमें से कौन से वाले ईएमएफ को और कौन से वाले करंट को प्लस लेना है और कौन से वाले को माइनस लेना है। बस अब इसमें एक चीज आपको सीखना बाकी है जो अगली क्लास में सिखाई जाएगी ऑब्वियसली, क्योंकि ये क्लास ज़्यादा लेंदी हो जाती है। फिर साइन कन्वेंशन अलग से बहुत इंपॉर्टेंट है, उसके लिए काफ़ी अच्छा टाइम लेके हम सिखाते हैं बहुत तसल्ली से। तसल्ली से जो जितना सीखता है उतना ज़्यादा फायदेमंद होता है। एक कहावत है, the slower you go the faster या the safer you will reach. ठीक है जी, दुर्घटना से देर भली। तो इसलिए आप तसल्ली से सीखो कॉन्सेप्ट को और उसे एक बार पक्का करके फिर आगे चलो तो बहुत बढ़िया रहेगा। जल्दीबाजी कभी नहीं, जल्दी का काम शैतान का होता है। कहावतें कुछ देख के ही सोच के ही बड़े लोगों ने कही है। तो आपको मैंने एक पोर्शन सिखा दिया सेकेंड लॉ का। फर्स्ट लॉ तो पूरा सीख लिया हमने, सेकेंड लॉ का एक पोर्शन सिखाया है। साइन कन्वेंशन के लिए एक अलग से क्लास, मतलब क्लास का एक अलग से छोटा पोर्शन 15-20 मिनट्स का एक लेक्चर आपको उसके लिए देखना पड़ेगा। तो अभी के लिए फिलहाल आपको करंट का मार्किंग जो कि सबसे इंपॉर्टेंट था, उसके बिना तो किरचॉफ्स लॉ ये कोई सीख ही नहीं सकता, क्योंकि करंट जब तक आपको नहीं पता किससे कितना करंट निकला है सही सही, तब तक आप सीख नहीं पाओगे। इस लॉ को आगे सॉल्व करने के लिए इसका साइन कन्वेंशन सीखना जरूरी है, जो हम आपको नेक्स्ट क्लास में सिखाएंगे। अभी तक के लिए आप ये लॉ अच्छी तरह रिवाइज कर लो, समझ लो क्या कहता है किरचॉफ्स का सेकेंड लॉ, कि किसी भी सर्किट में पहले आप करंट की मार्किंग कर लो। करंट की मार्किंग के लिए मैंने अपने बनाए हुए आपको रूल बता दिए, साथ साथ और कौन वाले। जितना बैटरी से करंट पॉजिटिव टर्मिनल से निकला है उतना जाना ही है। करंट मिलेगा तो बिछड़ेगा जरूर और बिछड़ेगा तो मिलेगा जरूर, ये साइकिल ऑफ लाइफ है। लेकिन लॉ क्या कहता है करंट की मार्किंग के बाद कि algebraic sum of the EMF किसी भी क्लोज लूप में, क्लोज पार्ट में, ऊपर वाले क्लोज पार्ट ले लो, नीचे वाला क्लोज पार्ट ले लो, पूरा क्लोज पार्ट ले लो, किसी भी क्लोज पार्ट में जितने भी सेल लगे हैं उनके ईएमएफ्स का एल्जेब्रिक सम हमेशा इक्वल होगा। किसके एल्जेब्रिक सम के? प्रोडक्ट ऑफ करंट और रेजिस्टेंस के एल्जेब्रिक सम के।
तो ये आपका, ये आर थ्री लिखना भूल गया था ना मैं, I one are one और आई टू आर थ्री और बाकी सब ठीक है। तो ये एक तरफ आपने करंट और रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट का एल्जेब्रिक सम किया है और दूसरी तरफ ईएमएफ का सम किया है। दूसरे वाले लूप में भी यही किया है, बस उसमें एक ही था ईएमएफ तो एक ही लिखा है, लेकिन इसका भी साइन क्या होगा वो बहुत मैटर करता है। तो अब इन सारे में से आपने लूप रूल सीख लिया है, बस सारों में से किसको प्लस लेना है और किसको माइनस लेना है वो रूल मैं आपको नेक्स्ट क्लास में सिखाऊँगा फुल डिटेल में। अगर वो रूल आप बुक से पढ़ते हो तो बड़ा कंफ्यूजिंग है। किरचॉफ साइंटिस्ट था, उसे थोड़ी पता था ये लॉ बनाते समय कि बाद में बारहवीं क्लास के बच्चों को टॉर्चर दिया जाएगा इस रूल से। लॉ जब साइंटिस्ट खोज कर रहा होता है तो अब उसको नहीं पता होता कि कौन से देश के कौन सी क्लास के कौन से सिलेबस में ये होगा, तो उसने तो अपने हिसाब से बनाया है। लेकिन हम आपको एक आसान तरीका सिखाएँगे इस साइन कन्वेंशन को सीखने का, और ये बात गारंटेड है, बुक से जो मेथड या किरचॉफ की भाषा में जो मेथड होता है वो बहुत कॉम्प्लिकेटेड और कंफ्यूजिंग है और उससे बच्चे 90% सवाल गलत करते हैं। 90% बच्चे 99% सवाल गलत करते हैं। तुक्के में सवाल सही हो गया तो हो गया, गारंटी कुछ नहीं है। लेकिन जो मैं आपको तरीका बताता हूँ, आसान करके सीखा है मैंने, वो तरीका तो वही है, किरचॉफ में मैंने कुछ नया नहीं खोज लिया, लेकिन उस तरीके को आसान करके सीखा है, जैसे करंट के मेजर ये ब्रेकिंग का तरीका आसान करके सीखा है, तो वो आपको इस साइन कन्वेंशन को बिल्कुल सही सही गारंटी के साथ सही सही बताएगा। और ये साइन कन्वेंशन जब तक सही नहीं होंगे तब तक आप ये इक्वेशन सॉल्व करोगे तो आंसर गलत ही आएगा। तो साइन कन्वेंशन के लिए देखेंगे आप नेक्स्ट क्लास। तब तक याद रखें, किसी भी क्लोज लूप में ईएमएफ्स का algebraic sum product of current and resistance के एल्जेब्रिक सम के इक्वल होता है। आपको ये देखना है कि कितनी रेजिस्टेंस लगी है, एक्सटर्नल इंटरनल सारी मिला के, और किस रेजिस्टेंस में कितना करंट है। हर रेजिस्टेंस को उसमें फ्लो करने वाले करंट से मल्टीप्लाई करके उनका एल्जेब्रिक सम करना है। बीच में साइन क्या लगाना है, अभी तो मैंने सब में प्लस लगा दिया क्योंकि सम दिखाना था मुझे, लेकिन साइन यहाँ प्लस किसका होगा माइनस किसका होगा उसके लिए आपको अगली क्लास दिखाई जाएगी। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए अच्छी तरह पढ़ें समझें। Good bye and take care.